Hello guys, this codesnack and welcome back to Angular tutorial series. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे components कैसे बनाते हैं ताकि उनको हम लोग यूज़ कर सकें अपने ऐप में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने को ऐप फोल्डर में एक नया फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा। जो भी आपका component का नाम है उसका नाम हम लोग फोल्डर का रखेंगे। सो क्रिएट न्यू फोल्डर करते हैं हम लोग, और मैं फॉर्म का एक component बनाता हूँ, माई फॉर्म। सो फोल्डर का नाम भी वही देंगे और components के अंदर की जो फाइल्स है उनका नाम भी इसी के बेस पे रहेगा। सो ये फोल्डर बन चुका है। अभी इसके अंदर अपने को तीन फाइल लगेगी component के लिए। फर्स्ट फाइल है टी एस, सेकेंड है एच टी एम एल और थर्ड है सी एस एस फाइल। और अगर आपको टेस्टिंग करनी है तो स्पेक डॉट टी एस। सो सबसे पहले मैं टी एस फाइल बना देता हूँ। अभी नाम सेम रहेगा, माई हाइफन फॉर्म और डॉट component लगाना है आपको सारी फाइल्स में, माई फॉर्म डॉट component या फिर जो भी आपका component का नाम है डॉट component, फिर उसका फाइल का एक्सटेंशन, जैसे इधर टी एस है, एच टी एम एल और सी एस एस। सो ये तीन फाइल्स आपको बनानी है। तो ये तो बन जाएगा आपका component, component बन के रेडी हो जाएगा। अभी इसको बाद में फिर अपने को रजिस्टर करना पड़ेगा। सो तीनों फाइल्स फर्स्ट मैं बना लेता हूँ। इसका नेमिंग कन्वेंशन सेम रहेगा। फर्स्ट आएगा आपके component का नाम, फिर डॉट component ताकि उसको अपने को पता चले कि component की फ़ाइल है, और फिर डॉट एक्सटेंशंस। सेम चीज़ हम लोग अंदर करेंगे, component का जो टी एस फाइल है उसमें जब क्लास बनाएंगे उसके नाम के आगे component लिखेंगे ताकि अपने को जब इंपोर्ट करेंगे तब अपने को पता चले कि हाँ भाई ये component हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, दूसरा कुछ इंपोर्ट नहीं कर रहे हैं। ये बन चुकी है तीनों फाइल। अभी भाई इसको पता कैसे चलेगा कि ये तीनों फाइल एक ही component की है, तो इसलिए हम लोग टी एस फाइल में एक क्लास बनाएंगे, एक नॉर्मल से क्लास बनाएंगे component के लिए और उसको एक्सपोर्ट करेंगे। एक्सपोर्ट क्यों करेंगे? ताकि दूसरे मॉड्यूल में इंपोर्ट कर सके और दूसरी जगहों पे इसको यूज़ कर सके अपने ऐप में। सो एक्सपोर्ट करता हूँ मैं क्लास, और क्लास का नाम सेम रहेगा बट कैमल केस में रहेगा और फर्स्ट लेटर कैपिटल रहेगा। सो माई फॉर्म component, ये तो बन गई क्लास। अभी इसको component कैसे बनाएंगे, ये तो हो गई जनरल टाइपस्क्रिप्ट की क्लास। अभी इसको component बनाने के लिए अपने को एक डेकोरेटर लगेगा, विच इज़ डेकोरेटर का नाम है component, क्योंकि इससे पता चलेगा कि भाई ये क्लास नॉर्मल क्लास नहीं है, ये एक component की क्लास है। तो इसको angular को पता चलेगा हाँ भाई इसको component के तरह से यूज़ करना है। अभी component के डेकोरेटर में क्या किया जाएगा, component के डेकोरेटर में एक ऑब्जेक्ट डालेंगे हम लोग और उस ऑब्जेक्ट में रहेगा कि भाई इसको सिलेक्ट कैसे करना है component को। जैसे कि अपना पैराग्राफ हम लोग पी से सिलेक्ट करते हैं और इनपुट इनपुट टैग से सिलेक्ट करते हैं, इसलिए इसको कौन से टैग से सिलेक्ट करेंगे उसके लिए एक प्रॉपर्टी है component के डेकोरेटर में जो है सिलेक्टर। उसमें आप जो भी स्ट्रिंग डालोगे उसको आप यूज़ कर सकते हो अपने एच टी एम एल कोड्स में सब जगह पे उस component को इंजेक्ट करने के लिए, यूज़ करने के लिए। सो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ माई फॉर्म, सो सेम नाम मैं सिलेक्टर के लिए भी यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन आप दूसरा कुछ यूज़ कर सकते हैं इसको। अभी इसको यूज़ कैसे करेंगे, यहाँ पे टैग जहाँ पे डालते हैं अपन उस जगह पे मैं माई फॉर्म लिखूंगा तो ये अपना सिलेक्ट हो जाएगा component. अभी इसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी आती है टेम्पलेट की। टेम्पलेट यानी कि कौन सा इसका व्यू क्या है, एच टी एम एल फाइल जो होती है वो टेम्पलेट होती है। सो टेम्पलेट आप इनलाइन रख सकते हो टेम्पलेट प्रॉपर्टी से, या फिर template U R L property use कर सकते हो एक फ़ाइल के लिए। सो इनलाइन में अगर करूँगा तो इधर ही मैं एच टी एम एल का कोड लिख सकता हूँ, नई फाइल बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो लाइक दिस हम लोग कोड लिख सकते हैं एच टी एम एल का टी एस फाइल में ही। तो हमने तो एक फ़ाइल बनाई है अलग से टेम्पलेट के लिए, इसलिए हम लोग टेम्पलेट यू आर एल यूज़ करेंगे और उसमें इन स्ट्रिंग में हम लोग डालेंगे टेम्पलेट का यू आर एल। अभी डॉट स्लैश क्यों लिखा है, क्योंकि इसी फोल्डर में, इसी डायरेक्टरी में जहाँ पे ये फाइल है टी एस फाइल, उसी में अपनी एच टी एम एल फाइल है, इसलिए ये डॉट स्लैश लिखा है। अगर इसके एक ऊपर रहती तो डॉट डॉट स्लैश करते थे। अभी इसका नाम क्या है फाइल का, my form dot component dot H T M L. So ये लिंक हो गई अपनी फाइल। अभी अपने को सी एस एस फाइल को लिंक करना है, उसके लिए स्टाइल यू आर एल करके प्रॉपर्टी है जिसमें आप मल्टीपल स्टाइल्स डाल सकते हो। सो स्टाइल्स भी आप कर सकते हो डायरेक्टली इधर ही इनलाइन सी एस एस, जैसे कि हमने टेम्पलेट किया था, लेकिन हम लोग यू आर एल यूज़ करेंगे। सो एक एरे लेता है, ये लिस्ट लेता है स्टाइल्स की। सो आपको मल्टीपल स्टाइल्स लग रहे हो अगर आपकी एप्लीकेशन में, तो वो भी आप एक component के लिए मल्टीपल स्टाइल्स यूज़ कर सकते हो। बट इधर हम लोग एक ही स्टाइल यूज़ करेंगे जो हमने फाइल बनाई है वो, उसका नाम सेम सेम प्रोसीजर से हम लोग डाल देंगे my form component dot C S S. अभी इसको यूज़ करने के लिए अपने को app component dot H T M L में इसका टैग लगाना पड़ेगा। और टैग कैसे लगाएंगे, जो सिलेक्टर हमने लिया है उसको यूज़ करके। सो अपना सिलेक्टर लिखता हूँ मैं माई फॉर्म। अभी ये तो हो गया, बट ये चलेगा नहीं। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि इसको हमने रजिस्टर नहीं किया है ऐप मॉड्यूल में। तो angular को पता नहीं चलेगा कि ये जो फाइल्स है तीन, ये एक component है। तो उसको रन करने के लिए अपने को component में रजिस्टर करना पड़ेगा डिक्लेरेशंस में, सच दैट जैसे ही उसको ये टैग मिलेगा किसी भी एच टी एम एल फाइल में, वो इस मॉड्यूल में आएगा और देखेगा कि हाँ भाई कि इसका कोई component है कि नहीं है। तो डिक्लेरेशंस में उसको मिल जाएगा माई फॉर्म का component प्रेजेंट है, तो वो बराबर से पूरा डेटा ले लेगा और रन कर देगा अपने कोड को। सो ये तो हो गया अपना इंटेलिसेंस से पूरा। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये जो डायरेक्टरी है वो कैसे आई है। तो सबसे पहले डॉट स्लैश, क्योंकि अब इस डायरेक्टरी में अपना फॉर्म का फोल्डर है, माई फॉर्म का फोल्डर अपना जो जिस डायरेक्टरी में मॉड्यूल फाइल है उसी डायरेक्टरी में है। तो डॉट स्लैश करके उस फोल्डर को और फिर स्लैश करके जो फाइल है component की उसको, और डॉट टी एस नहीं लगाना। डॉट टी एस इसलिए नहीं लगाएंगे क्योंकि वो ऑलरेडी। अभी चलते हैं अपने component में जाके एच टी एम एल फाइल में कुछ लिखते हैं ताकि अपने को पता चले कि वो लोड हुआ है अपने angular प्रोजेक्ट में, angular के मेन इंडेक्स फाइल में। तो इसमें मैं डाल देता हूँ कुछ भी, वी आर इन फॉर्म और माई फॉर्म। अभी इसको सेव ऑल करेंगे, इधर लेफ़्ट अपर कॉर्नर में एक सेव ऑल का ऑप्शन है, लोड नहीं हुआ।
ये देखिए we are in my form आ चुका है, लोड हो चुका है। अब अगर इंस्पेक्ट एलिमेंट करके देखोगे तो वो कोड में दिखाएगा माई फॉर्म का टैग। अभी इसको स्टाइल करते हैं थोड़ा। स्टाइल करने के लिए जो css फाइल हमने लिंक की थी component की, उसमें हम लोग सारी स्टाइलिंग लिखेंगे इस component के लिए। तो सारे component जो भी आप बनाओगे अलग अलग, उसकी स्टाइलिंग अपने ही component की css फाइल में रहेगी। तो इसके मैं पी टैग को कलर करूँगा, ये हो चुका है कलर। सो दूसरा कुछ चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ इसी component का पी टैग चेंज हुआ है। हेलो वर्ल्ड ऐसे के ऐसा ही है। एंड ये तो था मैनुअल तरीका जो मैंने आपको बताया, इसलिए ताकि आपको समझ में आए components कैसे लिंक होते हैं अपने angular के मॉड्यूल में। अभी देखते हैं थोड़ा फास्ट और शॉर्टकट वाला तरीका। आप या तो कमांड प्रॉम्प्ट खोल के कर लो या फिर नीचे जो टर्मिनल आया है आपके वी एस कोड में उसमें कर लो। अगर आपके पास वी एस कोड नहीं है तो इसलिए कमांड प्रॉम्प्ट खोलो और सी डी करो अपने प्रोजेक्ट में हेलो वर्ल्ड ऐप या फिर जो भी आपने बनाया है उसमें, और फिर उसमें जाके एन जी जी component और उसका नाम, इसमें करता हूँ मैं वी एस कोड के टर्मिनल में एन जी और फिर जी यानी कि जनरेट, या तो पूरा लिख दो या फिर जी भी लिखोगे तो चलेगा। फिर component यानी कि अपने को component जनरेट करना है एन जी के थ्रू, स्पेस component का नाम। दैट मीन्स एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा एक component का जिसमें सारी रिक्वायर्ड फाइल्स रहेगी। ऐसे भी आप component को जनरेट कर सकते हो। ये बहुत फास्ट वे है, आपको पूरा फोल्डर बना के फाइल्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। पूरा रजिस्टर भी कर देता है अपने मॉड्यूल फाइल में। ये देखिए चार फाइल्स बन चुकी है, T S, H T M L, C S S and spec dot T S testing के लिए। अभी सेम जैसे हमने फोल्डर बनाया था माई फॉर्म का, ऐसे ही माई कमेंट का एक फोल्डर बना है और ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस में ये component register भी हो चुका है। तो जैसे ही हमने component जनरेट किया है, ऐसे आप बहुत सारी चीज़ें जनरेट कर सकते हो, सर्विसेज, पाइप्स, जो भी angular के फीचर्स है, या फिर आपको स्कीमेटिक्स यूज़ करके angular मटीरियल कुछ जनरेट कर सकते हो इस फीचर से। स्पेक टी एस फाइल मैं डिलीट कर दूंगा, इसका कोई यूज़ नहीं है अपने tutorial में। इसको डिलीट करते हैं और इस component को यूज़ करके देखते हैं माई कमेंट का टैग लगा के ऐप माई कमेंट। ये देखिए रीलोड किया तो ये अपना component आ चुका है, माई कमेंट वर्क्स। सो ऐसे आप फास्ट इजीली components क्रिएट कर सकते हो जितने आपको चाहिए उतने। और आपको अगर डायरेक्टरी में चाहिए component तो नाम के बदले आप डायरेक्टरी का नाम लिखो और स्लैश लगा के फिर component का नाम लिखो, तो वो एक फोल्डर के अंदर component का एक फोल्डर बना देगा। अभी चलते हैं component के पावर को देखते हैं, उसके साथ साथ कौन से कौन से फीचर्स अपने पास अवेलेबल है एक component में। तो उसमें मैं जाके एक वेरिएबल बनाते था वो टी एस फाइल में नेम, उसका टाइप रहेगा स्ट्रिंग और उसको वैल्यू असाइन करेंगे हम लोग, कुछ भी नाम देंगे।
अभी इस वेरिएबल को अपने को डिस्प्ले करना है HTML file में और यूज़ करना है, तो वो कैसे करेंगे हम लोग। HTML file में जाते हैं सबसे पहले और ये जो पैराग्राफ का टैग है उसके अंदर हम लोग इसको डिलीट करेंगे सबसे पहले और वेरिएबल का नाम लिखेंगे नेम। अभी इसको हम लोग कवर करेंगे कर्ली ब्रेसेस से, डबल कर्ली ब्रेसेस से, और ये हो गया अपना component का वेरिएबल यूज़। अभी इसको सेव करते हैं और देखते हैं क्या वो स्ट्रिंग उधर प्रिंट हुआ है या नहीं हुआ है स्ट्रिंग इंटरपोलेशन यूज़ करके। सो स्ट्रिंग इंटरपोलेशन एक वन वे बाइंडिंग है डेटा की। जैसे आपका कोड चेंज होगा आपका व्यू ऑटोमेटिकली चेंज होगा। जैसे कि कोई वैल्यू आई सर्वर से तो आपका व्यू चेंज हो जाएगा, लेकिन उल्टा नहीं है, वन वे बाइंडिंग है, टू वे नहीं है। आपके HTML view से आपका कोड चेंज नहीं हो सकता इस टेक्निक को यूज़ करके। सो स्ट्रिंग इंटरपोलेशन को आप एक और जगह पे यूज़ कर सकते हो प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने के लिए। सपोज़ मेरे को इस टैग का कलर चेंज करना है, पी टैग का, उसके लिए मैं एक स्टाइल लिखूँगा इधर और जहाँ पे भी स्ट्रिंग में मेरे को कलर लिखना है, कलर करके जो भी कलर का नाम लिखना है उसकी जगह पे मैं एक वेरिएबल लगा दूंगा, सपोज़ कॉल। अभी इसको कल, कन्वर्ट करते हैं अपने वेरिएबल में, यानी कि कर्ली ब्रेसेस लगा के, और इसका नाम हम लोग डिक्लेयर करेंगे टी एस फाइल में और इसको कुछ भी वैल्यू देंगे जो अपने को कलर चाहिए। अभी मैं ब्लू देता हूँ और जैसे इसको सेव करेंगे हम लोग वहाँ पे जाके देखेंगे कि कलर चेंज हो चुका है। ये देखिए कलर चेंज हो चुका है। इस चीज़ को आप बहुत सारी जगहों पे यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ को कंट्रोल करने के लिए। और गाइस ये जो वे है प्रॉपर्टी को चेंज करने का, ये हम लोग ज़्यादातर यूज़ नहीं करते। हम लोग यूज़ करते हैं प्रॉपर्टी बाइंडिंग, जो कि डायरेक्टली एक प्रॉपर्टी को एक वेरिएबल से बाइंड कर देता है। जब भी वो चेंज होता है वेरिएबल, प्रॉपर्टी अपनी चेंज हो जाती है। ये हम लोग इसका इम्प्लीमेंटेशन आगे की वीडियोस में देखने वाले हैं और component को एक्चुअली एक एप्लीकेशन में यूज़ करने वाले हैं। सो गाइस वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। Thanks for watching.